हेलो फेंट्स मैं सिएरा के सिंगल रिसर्च अनलिजित और आप पस्वागत है हमारी टेली सीरीज कल के बजार में क्या करें के न है वह आज हम आपको निटी के लेबल तो देंगे जाएं मारी पीडिक नपार सवालों के जवाब गया तो बात करते हैं आज के बात बात करतें निप्ति की निप्ति का चार्ट आपकी स्क्रीन पर अग्रिटी की बात करें निप्ति आज अपन वह ने टू-3-4 पर और उसके बाद निप्ति ने डे हाई लगा ये लेकिन उसके बाद निप्ति ब्रोडली नाइन टू-7-0-7-0 की रेंज में था और फैनली 9199 यानि 9200 से नीचे क्लोजिंग दी अगर कल के लिए निप्ति के लिए बात करें तो कल निप्ति हमें लगता है 9100 से 9300 की रेंज में रहां चाहिए इस पेशली 9300 से 9320 का जो लेवल है वो एक रेश्टेंस लेवल का काम करेगा जहां पर प्रोफिट बुकिंग आनी चाहिए और नीचे में 9150 से 9100 एक सपोर्ट का काम करेगा हमारे भी उच्छाल पर विक्वालिक है अब बात करते हैं बैंक निप्ति की बैंक निप्ति का च 9600 से 9400 की रेंज में ही रहा बहुत ज़्यादा वोलेक्टिलिटी नहीं थी आज और फैनली बैंक निप्ति 9492 यानि 9500 से नीचे क्लोज हुआ है कल के लिएकर में बात करूं तो कल बैंक निप्ति को 9800 से 1910 की एक रेंज थोड़ी बड़ी रेंज है जो देखने को मिल सकती ही हमें और स्पेशली उननीच सासो प्यास से उननीच आट सो एक रेंज हो सकता है जहां पर एक प्रफिट की आनी चीए और नीचे में उननीच से उननीच एक सपोर्ट का लेवर दैसकता है बैंक डिप्टी के लिए तो हमारा भी उच्छाल पर विक्वाली करिए अब बात प्राइश है 900 पर जो कि 15-30 दिन में आना चाहिए इसका स्टॉप लॉस आप रखे 779 पर क्लोजिंग बेस प्राइश है इसको बाई हम क्यों कर रिकमान कर रहे है क्योंकि एक तो हमारा जो बाई प्राइस है इस्टॉक के सपोर्ट प्राइस के आसपास है दूसरी चीज जो प्राइस है वह भी करीब 20 DMA के पास है तीसरा जो इसकी स्टॉक स्टॉक स्टिक्स है वह भी ओवर सोल जयन में है जो कि वहां से राइच करना शुरू कर रही है साथी साथ इस्टॉक में पिछले एक महिने में हायर आई हायर लोग बनाए है यानि कि एक अपवार टेंड मे परचेज किया है और मेरा आट सु नौसुप पञा़ रुपए कभाव मेरा को कब तक मिल जाएगा राजी अभी कभाव इसका 825 रुपे का स्टॉक का स्टॉक स्टॉक सॉट्टम डाउन ट्रेंड में है और मेरे को लगता स्टॉक में 800 रुपे का सपास अच्छा सपोर्ट है तो यह ट्रेन तभी रिवर्स होता है जबकि इस टॉक 860 रुपे के उपर कम से कम दो बार बंद हो तो यह ट्रेन रिवर्स होगा और तब उसके बाद फिर हम देख सकते हैं आलंकि मेरे को लगता है कि एक से दो महिने आपके स्टॉक टागेट प्राइस है उसको आने में ल पाकि हमारे वीडियो को देखते रहें लाइक करते रहें शेयर करें सब्सक्राइब करें और मुनाफ़ा कमाते रहें घर परी रहें स्वस्त रहें धन्यवाद